हेलो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वर्टीन टैबलेट के बारे में जो कि इस दवा के इस्तमाल चक्र की समस्या में बहुत ज्यादा यूज गया जाता है तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं वर्टीन टैबलेट के बारे में इसमें कॉंब आती है 15-10 टेप्री होती है और इसका प्राइज कर भूद क की बंचिफित होता रहता है जिस मेज़ु democrat कंपश होता रहता है यहां मेडिसीन है और बात करते हैं इसमें मप्क लिदेंस यह वर्ट टेब्लीलिट में इसमें एक ही कमपनीशन है beta histamine hydrochloride जो कि एक तरीके का histamine analog medicine है जो कि इसका इस्तमाल मेनियर syndrome में इस्तमाल करते है जो कि कान से जूड़ी समस्या है इसमें कान से tintina हात की आवाज आने की समस्या होती है इसके अलावा कानों की सुनने की छम्ता खतम हो जाने की समस्या होती है तो उनसे भी परफजों में इस्तमाल करते हैं इसके साथे साथ इसका इस्तमाल वर्टीगों के प्रॉलम में भी इस्तमाल कर जाता है जो कि पेशिंट को चक्कर आने की समस्या होती है multiple कारणों से तो उनसे भी परपोजों में इस्तमाल करते हैं पर इसे बहुत ज़्यादा इस्तमाल mania disorder में इस्तमाल किया जाता है जो की कान से जुड़ी किसी भी परकार का रोग होता है तो उनसे भी condition हो में doctor prescribe करते हैं इस दवा को यह दवा एक तरीके का से due-less drugs है जो की doctor की सलहा और रेख देख के बादे इस्तमाल करना चाहिए इसका dose का confirmation भी doctor की रेख देख में ही करें क्योंकि depend करता है कि आपकी healthy condition का है और आप इस medicine को कौन से बीमारी में इस्तमाल कर रहे हैं उनसे पर depend करता है कि आपकी dose कितनी होनी चाहिए क्या side effect है इसके लेने से अगर आपको suit नहीं करता है तो normal stage पे vomiting, सर में दर्द, हाथ परो से पसी ना आना, मुह का सूखना, भूख न लगना, कब जी किसी हिकायत, सर में दर्द, पेट में दर्द, इस तरीके के side effect देखने को मिल सकते हैं, किसे नहीं लेना है pregnant lady, breastfeeding mother, high blood pressure, sugar, heart के patient इन सभी condition में इस दवा का इस्तमाल ना करें तो यही था वर्टीन टैब्लिट के बारे में जैनकरी अगर आपको वीडियो यह जैनकरी अच्छी लगी तो प्लीज लाइक किजेगा और हमारे चनल को सब्सक्राइब किजेगा आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद थैंक्यू फॉर वाचिंग